prakritikkheti आज के समय की सबसे बड़ी मांग है। जब आज बिल्कुल सोलह आना सांची है। प्राकृतिक खेती का है, प्राकृतिक खेती में कौन कौन चीजों को ध्यान रखने हैं और सबसे बड़ी बात प्राकृतिक खेती करके हम किसान भैया रे किसानी को, अपने पर्यावरण को कैसे समृद्ध बना सकत हैं, जो विषय बहुत ही महत्तम को विषय है। बड़ी खुशी की बात है कि ये विषय पे चर्चा की लाने आज अपने कार्यक्रम में डॉ.शैलेष पाण्डेय जी पधारे हैं। आप विकास खंड तकनीकी प्रबंधक हैं सतना में। पांडे जी, सबसे पहले तो हम अपने स्टूडियो में आपको खूब ही खूब स्वागत कर रहे हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारे किसान भैया ने प्राकृतिक खेती की तरफ बढ़ रहे हैं और ऐसे में उनको प्राकृतिक खेती का है, इनमें किन किन चीजों को ध्यान रखना चाहिए, इन विषयों की जानकारी बहुत ज्यादा जरूरी है। तो हमारे किसान भैया को पांडे जी बताएं prakritikkheti का है और हमारे किसान भैया ने करके कैसे लाभ में रह सकत हैं।
सभी किसान भाइयों को राम राम। चूंकि विषय बहुत महत्वपूर्ण है prakritikkheti, और आप लोग सब जान रहे हैं कि इस समय केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों ही प्राकृतिक खेती पे बहुत जोर दे रही हैं और लगातार कहीं ना कहीं आज जो प्रोग्राम होते हैं, चाहे वो माननीय मुख्यमंत्री जी के हों या चाहे हमारे प्रधानमंत्री जी के या केंद्रीय कृषि मंत्री जी के आदरणीय तोमर साहब के, वो सभी ये कहते हैं कि हर किसान को कम से कम अपने लिए तो प्राकृतिक खेती करना चाहिए।
जोर दे रहे बिल्कुल बिल्कुल। जी बिल्कुल।
प्राकृतिक खेती जैसे हमारे बाबा दादाजी लोग करते हैं, मैं बड़ा सिंपल सी भाषा में आपको समझाऊंगा।
जी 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 जी।
हमारे बाबा दादा लोग खेती करते थे, उन्होंने कभी क्या कोई यूरिया डीएपी कोई खाद डाली क्या?
बिल्कुल नहीं। अपने प्राकृतिक कुदरती तरीकों से जैसी चल रही थी वैसी चलाई और बहुत समृद्ध चलाई।
बिल्कुल ऐसे ऐसे राहा होते थे हमारे गांव में, घरों में कि एक राहा में पंद्रह पंद्रह दस दस पंद्रह पंद्रह थ्रेसर चलते थे और इतनी खेती होती थी कि कहीं समाती नहीं थी।
जी। जी। जी जी।
लेकिन समय की मांग थी, वैज्ञानिकों ने उस समय चूंकि अकाल पड़ा तो दवाइयों का
जी। और खास तौर पे बढ़त भई आबादी की मांग पूरी कर भी हमें रासायनिक खेती की तरफ जाने पड़ो।
बढ़ना पड़ा, वो एक मजबूरी थी।
जी जी जी।
लेकिन उस मजबूरी का जो उस समय की जरूरत थी उसको आज की जरूरत ना बनाना, ये सबसे बड़ा विषय है जिसमें हम सभी किसानों को उस पर ध्यान देना चाहिए।
जी।
रासायनिक के नुकसान में थोड़ा सा एक शब्द में कहूंगा, आप पंजाब का नाम सुने होंगे, पंजाब राज्य।
जी जी जी।
दिल्ली से एक स्पेशल ट्रेन चलती है पंजाब और दिल्ली के बीच में, उसका कुछ और नाम होगा, लेकिन ना तो मैं जानता हूं ना मुझे लगता है कि हमारे बीच में और कोई जानते होंगे।
जी। जी।
दिल्ली पंजाब एक ट्रेन है, उसका नाम ही कैंसर ट्रेन पड़ गया है।
ट्रेन जी जी जी।
अब वो सिर्फ और सिर्फ कारण इसलिए है क्योंकि पंजाब में रासायनिक खेती सबसे ज़्यादा होती है, तो वहाँ हर दिन हर पूरी ट्रेन कैंसर के मरीजों से भर के आती है।
जी। जी।
इसीलिए प्राकृतिक खेती की तरफ शासन का और सबका इसलिए बढ़ावा हो रहा है क्योंकि देखिए जो लागत है खेती पे वो दिनों दिन बढ़ती जा रही है, महंगाई बढ़ती जा रही है, जनसंख्या बढ़ती जा रही है, लेकिन जमीन तो हमारी निश्चित है।
जी जी। जी।
हमने यूरिया डीएपी डाल डाल के अपनी जमीन को ऑलरेडी बहुत कुछ नुकसान पहुंचा दिया है।
पहुंचा दिया जी।
पहले जब बरसात होती थी आपने देखा होगा कि केचुए दौड़ने लगते थे, और यदि आप जमीन पे चलें सुबह और शाम तो आपको जमीन भी गद्दे जैसी महसूस होती थी।
बिल्कुल। जी, खेत की माटी की पांडे जी स्थिति जा हो गई है कि पहल अगर माटी को ढेला तीन फुट ऊपर से गिराते तो छार छार हो जात तो आज की स्थिति जा है कि दो टूका तीन टूका बामुश्किल में माटी के हो पा रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो जी।
ये स्थिति हो गई है हमारे ज़मीन की, ना कोई बैक्टीरिया बचे हैं और ये सारा नुकसान हुआ है, इसलिए prakritikkheti की तरफ शासन और सरकार दोनों अग्रणी है।
जी। जी, और हम सब किसान भैयारों की भी जिम्मेदारी है कि वो तरफ अब पहुंचे और अपने खेत की माटी की दशा सुधारें।
बिल्कुल। अच्छा, क्यों पहुंचना चाहिए, उसका कारण ये है कि आप समझिए कि एक बोरी जो 45 किलो की अगर वो 2000 से 2500 में आती है, जिसकी कीमत जो हमको किसान भाइयों को मिलती है दो सौ सड़सठ रुपये पचास पैसे में, मतलब लगभग 90% छूट में दे रही है सरकार।
जी। जी। जी।
डीएपी की बोरी जो हम बारह सौ तेरह सौ रुपये में ले रहा है किसान भाई, वो लगभग चार हजार पैंतालीस सौ की है, उसका जो मेन रेट है, जो इतना अनुदान हमको शासन दे रही है।
जी।
और चूंकि ये हमारे यहाँ बनता नहीं, बाहर से आता है और इसकी मांग बढ़ रही है, जमीन उतनी ही है लेकिन मांग बढ़ रही है, तो कहीं ना कहीं ये हमारे जमीनों के लिए, पशुओं के लिए, हमारे खेतों में पाए जाने वाले कीड़ों के लिए, ये सब के लिए हानिकारक, सिर्फ मनुष्य के लिए नहीं, क्योंकि हम लोग जिस प्रकृति में रहते हैं यहाँ सबका बराबर योगदान है।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी।
अगर हमारे खेत में चूहे हैं तो उसको खाने के लिए सांप होंगे, अगर हमारे यहाँ गाजर घास है तो उसको खाने के लिए गाजर घास खाने वाले वो कीड़े आते हैं, है ना।
जी। कीड़े जी जी।
तो सबका अपना अपना योगदान है, लेकिन ये यूरिया डीएपी की वजह से जो योगदान में जो नुकसान हुआ है, इनकी कमी हुई है आज तो
प्रकृति में जीवों को चक्र भी असंतुलित हो रहा है।
बिल्कुल।
जी।
आप देखिए, एक पक्षी नहीं दिखते, उसका कारण है कि कुछ है नहीं।
जी।
इसलिए prakritikkheti को बढ़ावा देने के लिए सरकार प्रयास कर रही है।
जी।
prakritikkheti क्या है? हमारे आसपास की चीजों से खेती करना, हाँ,
जी, जो कुदरती साधन संसाधन है उनसे खेती करवो। जी।
वही prakritikkheti है।
जी जी।
और एक किसान अगर अपने खर्चे का हिसाब, एक रबी की या खरीफ की फसल का खर्चे का हिसाब अगर एक किसान लिख ले तो वो खेती करना छोड़ देगा।
जी। जी।
लेकिन यदि prakritikkheti से करेगा तो उसका ना के बराबर पैसा खर्च होगा और उपज में भी बहुत बड़ा अंतर नहीं आएगा।
आएगा जी, नहीं आएगा जी।
इसलिए prakritikkheti करना चाहिए और इसी से किसानों की आय भी दोगुनी होगी, क्योंकि जब लागत कम होगी तो आय अपने आप दोगुनी।
जी। तो आय अपने आप बढ़ेगी। जी जी जी।
बिल्कुल बिल्कुल
हमारे क्षेत्र में बहुत सारे किसान भैया हरे थोड़े से आज के परिवेश में इन सब चीजों से परिचित नहीं है, चूंकि बात हर स्तर पर उन तक पहुंच रही है और आगे प्रयास भी करें, मगर फिर भी ऐसी कछु दुविधाएं हमारे किसान भैयारों के सामने रहत हैं जो prakritikkheti वो नहीं करो चाहत, तो हमारे इन किसान भैयारों को आपको का सुझाव है?
जी। देखिए किसान भाइयों, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि prakritikkheti आप ज़्यादा नहीं, अपने खाने के लिए तो आप prakritikkheti करना शुरू कर दीजिए।
जी। यानी अगर दस एकड़ जमीन है तो एक एकड़ रकबा से आप प्रयोग शुरू कर सकत हो।
बिल्कुल प्रयोग शुरू।
जी।
आपके पास दो एकड़ है तो आप आधा एकड़ में शुरू करिए, आप अनुभव ले लीजिए, वहां से आपको अपने आप पता चल जाएगा कि हमने यहाँ एक रुपए खर्च नहीं किया और हमारी फसल में किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं और हमारी फसल अच्छी है।
जी, फसल जी जी। जी।
तो थोड़े से रकबे में जो किसान भाई ये सोच रहे हैं कि अरे प्राकृतिक खेती से नुकसान होगा, मैं मानता हूं कि एक साथ आप कोई भी काम, भाई छत में जाने के लिए भी एक एक सीढ़ी चढ़नी पड़ती है।
जी। बिल्कुल बिल्कुल।
हम कुछ नहीं तो अपने परिवार और अपने बच्चों का मुंह देख के कि यार ये लोग लगातार रासायनिक खा रहे हैं, क्यों ना हम एक कदम प्राकृतिक खेती की ओर बढ़ाएं।
जी।
हमारा गौवंश आज रोड पे है। क्यों रोड पे है? क्योंकि उनको कहीं ना कहीं कुछ मिल नहीं रहा।
जी।
शासन प्राकृतिक खेती पे भी लाभ देने का प्रयास भविष्य में करने वाली है, जिसकी गाइडलाइन भी आ रही है कि जो गाय को पालेगा उसको कुछ सहयोग राशि के रूप में उसके भरण पोषण के लिए भी प्रदाय करने के प्लान सरकार का है, जो आगे होगा।
जी। जी। जी।
कहीं ना कहीं अगर हम एक गाय पाल लेते हैं तो उस एक गाय से ही हम अपनी पूरी खेती, यूरिया डीएपी की भरपाई उस एक गाय से
एक गाय के गौमूत्र गोबर से कर सकते हैं।
कर सकते हैं प्राकृतिक खेती के रूप में।
जी जी। जी।
प्राकृतिक खेती में चूंकि पंजीयन हो रहे हैं, अपने पूरे प्रदेश में हो रहे हैं, हर जगह हो रहे हैं, तो अगर आप लोग अपना पंजीयन कराना चाहते हैं तो आप कृषि विभाग में जाकर और वहाँ के जो सक्षम अधिकारी हैं उनसे पता कर लीजिए, तो आपको एक लिंक देंगे और उससे आपका प्राकृतिक खेती में पंजीयन हो जाएगा।
जी। जी। जी।
उस रकबे में आप प्राकृतिक खेती शुरू कीजिए और जो भी लाभ होगा शासन का आपको अपने आप ही धीरे-धीरे समझ में आएगा और प्राप्त होने लगेगा।
प्राप्त होता जाएगा। जी जी जी।
बिल्कुल बिल्कुल।
डॉक्टर साहब, प्राकृतिक खेती और जैविक खेती ई में का अंतर है और इन दोनों में बेहतर का है? कौन सी खेती हमारे किसान भैया हरें करें तो लागत की दृष्टि से भी, पर्यावरण और स्वास्थ्य की दृष्टि से कौन सी खेती, प्राकृतिक खेती या जैविक खेती लाभप्रद रहने हैं?
पहले तो मैं बता दूं, प्राकृतिक खेती और जैविक खेती में बहुत अंतर नहीं है।
जी।
उसमें भी देसी गाय के ही उपयोग से केचुआ खाद और मठा डालते हैं, छाछ डालते हैं, वो सारी प्रक्रियाएं करते हैं और प्राकृतिक खेती में भी ये सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन एक छोटा सा अंतर है।
जी। जी। जी।
अगर हम जैविक खेती से कृषि कर रहे हैं तो अगर हमारे पास एक देसी गाय है तो उससे हम पाँच से सात एकड़ में, जो हमारे जो बड़े बड़े वैज्ञानिकों ने हमको जो बताया कि वो पाँच से सात एकड़ में हम खेती आराम से जैविक खेती में कर सकते हैं।
जी। जी जी जी। जी।
और यदि वहीं पर हम प्राकृतिक खेती करना चाहते हैं और हमारे पास एक देसी गाय है तो हम उस एक देसी गाय से हम 20 एकड़ से 25 एकड़ तक में प्राकृतिक खेती आराम से एक गाय से कर सकते हैं।
जी। कर सकते हैं। जी जी।
मतलब आप समझिए कि लगभग तीन गुना हम उपयोग एक देसी गाय जो हमारे पास है, गौ माता, उससे हम बढ़ा सकते हैं।
जी, वो बढ़ा सकते हैं। जी जी।
पहली चीज। दूसरा, जैविक खेती में कुछ बंदिशें हैं।
जी।
ऐसा नहीं है कि वो बुरा है, बहुत सारे किसान कर भी रहे हैं, लेकिन उसमें क्या है कि जो जैविक खेती करना है तो आपका पहले एक निर्धारित जो खेत होगा, उस खेत में हवा का असर नहीं होना चाहिए कि किसी दूसरे खेत की मिट्टी आ जाए, खेत ऊंचाई पर होना चाहिए।
जी। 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 पानी को भी प्रबंध होना चाहिए खेत से दूसरे खेत में।
हाँ, खेत ऊंचा हो क्योंकि दूसरे खेत का पानी दूसरे में नहीं आ जाए, जानवरों के आसपास के जाने की व्यवस्था ना हो।
जी। जी। जी।
पर चूंकि क्या है, हम एक पारिवारिक लोग हैं, हम सामाजिक लोग हैं और एक दूसरे से घुल मिल के रहने की हमारी जो परंपरा है पूर्वजों की, वो आज भी निभी हुई है, जिससे जो भारत कृषि प्रधान देश बना हुआ है।
जी। जी जी। जी।
तो ये चीज़ें थोड़ा सा कठिन हो जाती हैं और ये उनके लिए ठीक है जिनका खेत दूर है, बहुत दूर है, वो वहीं रहवासी हैं, वहीं रह रहे हैं, कोई आना जाना नहीं है, किनारे का खेत है, तो वहाँ संभव है।
जी। जी जी जी। जी।
लेकिन उस टाइप से यहाँ भी बीच में भी किया जा सकता है, लेकिन थोड़ा सा इसमें बंदिशें हो सकती हैं, जिसकी वजह से किसानों का थोड़ा सा, किसान भाइयों का रुचि जो रहता है वो थोड़ा सा ये हो सकता है कि हाँ, लेकिन प्राकृतिक में ऐसी कोई बंदिश नहीं है।
जी। जैविक की तरफ कम है। जी। जी।
प्राकृतिक आप पूरे नेचुरल है, आप आज से चालू करना है आज से चालू कर दीजिए, आप सब डालना बंद कर दीजिए, जीवामृत, बीजामृत, घन जीवामृत जो है उसका उपयोग चालू कर दीजिए, आपकी प्राकृतिक चालू हो गई, शुरू हो गई।
जी। जी। खेती शुरू हो गई। जी जी जी।
तो ये एक छोटा सा अंतर, बाकी बहुत कुछ अंतर बहुत सारे किसान जैविक करते हैं, आज भी केचुआ खाद डाल रहे हैं, तो वो एक बहुत अच्छी चीज़ है।
जी।
मैं एक चीज़ और किसान भाइयों को, चूंकि आपने अभी जैविक को लेके बताया, हमारे किसान भाई गर्मी के सीजन में जो उनके घरों पे जानवरों का जो इकट्ठा हुआ मलमूत्र, गोबर और जो पुआल जो रखा रहता है, उसको खेत में डालते हैं,
गोबर है। जी जी। गौमूत्र है जी। जी, सीधे खेत में डालते हैं। जी जी।
सीधे खेत में डालते हैं। और जब वो डालते हैं तो आप ही बताइए, आप भी एक किसान परिवार से ही हैं, जब उसको हम उठाते हैं ट्राली में भरने के लिए तो वहाँ गर्म रहता है कि ठंडा?
जी जी। गर्म होता है।
काफ़ी गर्म होता है, इतना गर्म रहता है कि पैर नहीं रख सकते।
जी।
देखिए, गोबर की जो तासीर है वो ठंडी है।
जी।
तेज धूप में अगर आपको कहीं गोबर का कंडा या सूखा गोबर यदि उसमें आप पैर रखेंगे तो आपको गर्म नहीं लगता, ये आपका खुद का अनुभव होगा।
जी। नहीं लगेगा। जी। जी।
लेकिन वो अगर हमारा गोबर साल भर का रखा है और इतना गर्म है, यानी वो अच्छे से पका नहीं है।
जी।
और यदि हम उस अधपके, जो जिसको अधपकी खाद है, उस गर्म गोबर को हम खेत में डालते हैं, उससे हमारे खेत में खरपतवार असंख्य की संख्या में हो जाते हैं, जिसका उपचार और जिसका निदान बहुत ही कठिन हो जाता है किसान भाइयों के लिए।
जी। जी जी। कठिन है, बिल्कुल बिल्कुल।
तो उसको डालने के पहले उसको पहले उसकी व्यवस्था ऐसे करें कि उसमें आप थोड़ा सा एरेशन कर दें, बांस से उसमें छेद कर दें चारों तरफ से, थोड़ा पानी से कंछा मार दें, उसकी गर्मी निकल जाए, उसका जो उसके अंदर गैस बनी हुई निकल जाए, ठंडा हो जाए, उसके बाद डालें तो उसमें अच्छा रहेगा।
जी। जी जी। ताकि उसकी हीट या गर्मी बाहर निकलती जाए। जी।
चूंकि ये अभी नेचुरल की बात चल रही थी प्राकृतिक, इसलिए मैंने ये बीच में एक मुझे याद आया तो मैंने आपको बता दिया।
जी जी जी। बहुत ही उपयोगी बात खासतौर पे prakritikkheti से जुड़ी भाई आज हमारे किसान भैया को डॉ.शैलेष पाण्डेय जी से मिली और निश्चित रूप से हमारे किसान भैया ने prakritikkheti की तरफ बढ़ रहे हैं और आगे और भी तेजी से कदम बढ़े हैं। डॉक्टर साहब, आपने prakritikkheti को लेकर कछु एक कविताएं भी लिखी हैं और निश्चित रूप से हमें जानकारी में है, तो हमारे किसान भैया के लाने आपके द्वारा लिखी गई जी prakritikkheti की कविताएं सुनाएं।
कोशिश की है, बस कुछ पंक्तियां prakritikkheti के ऊपर मैंने किसान भाइयों को समर्पित की हैं।
जी जी।
तो मैं शुरू करता हूं, एक चार लाइन की मेरी कविता है कि prakritikkheti अपनाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे, prakritikkheti अपनाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे, समृद्ध बनाओ घर को समृद्ध बनाओ रे, समृद्ध बनाओ घर को समृद्ध बनाओ रे, prakritikkheti अपनाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे।
जी।
हूँ मैं किसान पुत्र कर्म मेरा खेती, हूँ मैं किसान पुत्र कर्म मेरा खेती, भरता हूँ पेट सबका धर्म मेरा खेती। अरे देसी गाय, हाँ जी देसी गाय घर में फिर से लाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे, prakritikkheti अपनाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे। संकर बीज लाया घर में पैसे लगा कर, हम लोग बहुत सारा पैसा लगा के बीज खरीद के लाते हैं, उसी पे लिखा है मैंने कि संकर बीज लाया घर में पैसे लगा कर, धान गेहूं सोयाबीन सबको अजमा कर, धान गेहूं सोयाबीन सबको अजमा कर, अरे खुद का बीज, हाँ जी खुद का बीज घर में ही बनाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे, prakritikkheti अपनाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे।
जी जी बीज खरीद के लाते बराबर। जी।
अब बीजामृत मैंने जैसे बताया कि उसका कैसे करते हैं, तो उस पे मैंने लिखा है कि गैया का गोबर और गौमूत्र लाकर, गैया का गोबर और गौमूत्र लाकर, जीव मिट्टी चूना को पानी में मिलाकर, जीव मिट्टी चूना को, जीव मिट्टी मतलब हमारी वो मिट्टी जिस पे कोई भी रासायनिक का उपयोग नहीं हुआ है, जैसे पीपल बरगद के पेड़ के नीचे की मिट्टी या ऐसी मेड़ जहां पर कभी कोई दवाई नहीं डाली गई है, वो जीव मिट्टी है, जीवित मिट्टी।
जी जी जी। जी। नहीं किया गया जी। जी जी जी। नहीं डाली गई जी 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 जी।
तो जीव मिट्टी चूना को पानी में मिलाकर, अरे बीजामृत से हो बीजामृत से बीज उगाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे, prakritikkheti अपनाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे। अब चूंकि एक आखिरी कड़ी कि जो हम यूरिया डीएपी डालते हैं उसकी कमी जो पूर्ति के लिए जो हम लोग जीवामृत बनाने का बताते हैं, उस पे मैंने लिखा है, फिर से ले लो गैया का गोबर और गौमूत्र, फिर से ले लो गैया का गोबर और गौमूत्र, बेसन गुड़ जीव मिट्टी वाला पानी ले लो सूत्र, बेसन गुड़ जीव मिट्टी पानी वाला ले लो सूत्र, अरे जीवामृत से, जीवामृत से फसलों को नहलाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे, prakritikkheti अपनाओ रे, घर को समृद्ध बनाओ रे।
जी जी जी। जी जी।
बहुत बहुत।